नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का Apni Apps चैनल पर। आज का जो वीडियो है इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि ET Money जो एप्लीकेशन होता है, देख सकते हो ET Money एक एप्लीकेशन है, इस पर आप SIP कैसे कर सकते हो। म्यूचुअल फंड खरीदने की एप्लीकेशन है दोस्तों, जैसे कि हमारे पास Groww है उसी तरीके से ET Money भी एप्लीकेशन है, लेकिन इस पर आप डीमैट अकाउंट बना करके स्टॉक्स खरीद सकते हैं। और ये एप्लीकेशन का जो ओरिजिन था वो वहाँ पर सिर्फ आप म्यूचुअल फंड्स ही खरीद सकते थे। तो ET Money में भी काफ़ी अच्छे से आप SIP कर सकते हैं। कैसे करना है वो पूरा व्यवस्थित मैं बता देता हूँ सब कुछ आपको, लेकिन उससे पहले चैनल को कर दो सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो ET Money एप्लीकेशन सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही ओपन हो जाएगी आपको ऊपर की तरफ दिख जाता है कि आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ पर है। इस एप्लीकेशन के ऊपर भी कुछ इन्वेस्टमेंट मैंने कर रखा था अलग ही, वो आपको ऊपर दिख जाता है कितना लॉस चल रहा है, कितना क्या चल रहा है, सब कुछ पता चल जाएगा। नीचे थोड़ा सा जाओगे तो आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, है ना, ये न्यूज़ वगैरह यहाँ पर दिख जाती हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे एक पूरा पैकेज है जिसमें सेकंड पार्ट है इंश्योरेंस का, फिर तीसरा है जीनियस का, कार्ड्स एंड लोन्स और लर्न का ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो ये सारी चीज़ें, जैसे इंश्योरेंस पे जाएंगे तो यहाँ पर तरह तरह के इंश्योरेंस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। इसी तरह जीनियस जो है इनका एक प्रोग्राम है जिसमें आप कुछ रुपए डालते हैं, मतलब ढाई सौ रुपये, दो सौ उनचास रुपये महीना लगता है, और ये आपको सजेस्ट करते रहते हैं, यानी कि आपको पूरा पूरा चीज़ें बता रहे होते हैं। कार्ड्स एंड लोन्स हैं, यहाँ पर आप अपना क्रेडिट क्रेडिट स्कोर वगैरह चेक कर सकते हैं और पर्सनल लोन ले सकते हैं। और ये लर्न का है, कैसे आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए, सारी चीज़ें यहाँ पर वीडियोस आपको अवेलेबल मिल जाते हैं। लेकिन हमें क्योंकि SIP करनी है तो हम क्या करेंगे, जो हरा वाला बटन है ना ग्रीन कलर का, उस पर टैप करेंगे। जैसे ही टैप कर दोगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन निकल के आ जाएंगे, जैसे कि फाइंड टॉप म्यूचुअल फंड्स, फिर है स्टार्ट एट फिक्स्ड डिपॉजिट अगर आप एफडी करना चाहते हैं, एनपीएस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, मैक्सिमाइज करना चाहते हैं अपनी टैक्स सेविंग्स को, यानी कि टैक्स सेविंग फंड्स लेना चाहते हैं, save money in smart deposit, smart deposit करना चाहते हैं। स्मार्ट डिपॉजिट क्या है वो मैं आपको सिंपल लफ्जों में बताऊं तो जैसे हमारा एफडी है वैसा ही है, बट एफडी से पैसे निकालने थोड़े से लंबे समय का खेल होता है कि दो से तीन दिन लग जाते हैं, लेकिन स्मार्ट डिपॉजिट में सिर्फ आधे घंटे में पैसे आपके निकल जाते हैं और रिटर्न भी अच्छे मिलते हैं। तो यहाँ पर भी आप जो है फिक्स डिपॉजिट जैसा ही फंडा समझ सकते हैं। और invest in gold funds, gold funds में पैसे लगाने तो यहाँ से लगा सकते हो। फिलहाल क्योंकि हम आए हैं SIP के लिए तो फाइंड टॉप म्यूचुअल फंड्स पर टैप करेंगे। जैसे ही टैप कर दोगे ऑप्शन ही ऑप्शन नजर आएंगे। यहाँ पर देखिए सबसे पहले है equity, debt और hybrid. इन तीनों में से आप कोई भी फंड चूज कर सकते हो। अगर आप equity में देखोगे तो large cap, mid cap, E L S S, small cap, multi cap, view L, view all, ये सारे फंड्स आपको यहाँ पर नजर आ जाते हैं जो जो फंड्स हैं। इसी तरह अगर debt फंड में देखते हो तो debt फंड में यहाँ पर आपको overnight liquid, ultra short duration, low duration, money market, ये सारी चीज़ें दिख जाएगी। और hybrid में आपको aggressive hybrid, balanced hybrid, equity saving, सारी चीज़ें दिख जाएगी। फिलहाल हम equity पे चलते हैं और नीचे की तरफ आपके सामने देखिए इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ हैं, mutual funds for beginners, investment in India, top companies, all mutual funds houses, ये सारी चीज़ें नज़र आ जाती हैं।
खैर, क्योंकि हमें SIP करनी तो यहाँ से आप कुछ भी चूज़ कर लीजिए, जैसे कि मैंने कर लिया लार्ज कैप चूज़, आपको सिंपली यहाँ से लार्ज कैप चूज़ कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर लार्ज कैप के फंड्स दिखाई दे देते हैं, जैसे ICICI Prudential Bharat 22 FOF scheme, DSP equal and Nifty 50 fund. ये कुछ टॉप के फंड हैं जो अच्छा खासा रिटर्न दे रहे हैं। देख सकते हो 3 साल का रिटर्न यहाँ पर चूज़ किया हुआ है। और अगर आप पाँच हज़ार रुपये की SIP शुरू करते हैं, 3 साल तक पेमेंट करते हैं, तो आपको लगभग दो लाख सत्तावन हज़ार रुपये तक का रिटर्न मिल सकता है, ये इनका कहना है। ऐसे ही आप नीचे तरफ जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे तो आपको रिटर्न दिखते जाएंगे कि कितना रिटर्न मिल सकता है और कंसिस्टेंसी कैसी है वो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। करंट वैल्यू क्या है, रिटर्न कितना मिलता है आपको पर एनम, वो यहाँ पर दिखाई दे देता है। ध्यान में रखिएगा दोस्तों, जितना लंबा समय उतना अच्छा रिटर्न है। अगर आप छोटे समय के लिए करते हैं, 1 महीने, 3 महीने, 6 महीने के लिए करते हैं, तो रिटर्न पे आप इतना भरोसा नहीं कर सकते हैं। जो 24% दिखाई दे रहा है ना, 24.55%, ये तभी होगा जब आप उसको लंबे समय 2 से 3 साल के लिए रखेंगे। एक मंथ का देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके पैसे उल्टा कम होते हुए नजर आते हैं। 3 महीने के लिए उतना अच्छा रिटर्न नहीं मिलता है, 6 मंथ में उतना बढ़िया रिटर्न नहीं मिलता जितना मिलना चाहिए। ओनली सिर्फ एक हज़ार दो सौ छत्तीस रुपये ही बढ़े। एक ईयर में फिर भी थोड़ा ठीक मिलता है और 3 साल में काफ़ी अच्छा मिलता है। और इसी को अगर आप 5 साल के लिए रखते हैं तो आप देख सकते हो कि आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट 3 लाख है, लेकिन आपको मिलने वाले हैं साढ़े चार लाख रुपये। तो आप यहाँ से चूज़ कर लेते हैं आपको कौन सा लेना है, मंथली SIP लेनी है या मंथली SIP लेनी है, लमसम लेना, आप यहाँ पर टैप करके ले सकते हो कि भाई मंथली SIP 5000 की बनाओ, मिनिमम पाँच सौ रुपये रहेगा मंथली एस आई में। इसी प्रकार लमसम की बात करेंगे तो लमसम में आप पाँच हज़ार रुपये मिनिमम डाल सकते हैं। वैसे पाँच सौ रुपये भी मिनिमम यहाँ पर हो रहा है तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ से आप क्या करते हैं, फिल्टर है दोस्तों, लमसम पाँच सौ रुपये वाले फंड्स आपको दिखाई दे देंगे यहाँ पर कि जिनमें आप पाँच सौ रुपये डाल सकते हैं लमसम में, ठीक है। और ये एक बार है, लमसम यानी होता है एक ही बार आप डाल रहे हैं बड़ा अमाउंट, उसके बाद आप हर मंथ नहीं डालने वाले। SIP का मतलब होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी कि मंथली आप उसको डालते रहेंगे सिस्टम से। तो टोटल इन्वेस्टमेंट कितना हो जाएगा अगर मैं इसको मंथली कर देता हूँ, ठीक है, कैलकुलेट कर लेते हैं, तीस हज़ार रुपये हो जाएगा 5 साल तक इन्वेस्टमेंट अगर आप मंथली बना लेते हैं तो पाँच सौ रुपये की SIP। अभी कोई भी आप जैसे चूज़ करना है तो इसको जैसे चूज़ कर लिए, इसको हमने पकड़ लिया है। अभी इसके अंदर हम चले जाते हैं और पता चलता है इसके बारे में ज़्यादा जानकारी कि इसका एनएवी जो है, नेट एसेट वैल्यू जो है बयालीस रुपये चौरानवे पैसे की, यानी कि एक बंच जो है इन्होंने अलग अलग शेयर में जिसमें पैसा लगाया हुआ है उसका एक बंच बयालीस रुपये चौरानवे पैसे का हो रहा है और आज की रेट में थोड़ा सा गिरा हुआ है, मतलब minus two point three nine percent है। तो आप सभी को पता ही होगा कि जब वो गिर रहा है तब खरीदना थोड़ा ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि जैसे ही वो बढ़ेगा, अगर वो सही रेंज पर भी आ जाता है तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। Direct plan provides extra return to up to one point four one percent. ये डायरेक्ट प्लान का चीज़ रहता है। डायरेक्ट और रेगुलर क्या होते हैं उसके बारे में मैंने अलग वीडियो बनाया हुआ है, तो वो भी वीडियो चैनल पे है, देख लीजिएगा। ET Money's fund report card आपको दिख जाएगा। ET Money रैंक ये आता है 24 में से एक पहले नंबर पर। ये देखिए परफॉर्मेंस क्वालिटी आप देख सकते हैं, डाउन साइड प्रोटेक्शन आप देख सकते हैं। नीचे की तरफ जाएंगे इसके बारे में और जानकारी आपको मिल जाएगी। स्कीम डिटेल्स क्या है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और नीचे जाएंगे तो रिटर्न कैलकुलेटर मिल जाएगा। इसके अलावा ये देखिए टोटल वैल्यू दिख जाती है, category average bank FD gold के लिहाज से कितना ज़्यादा ये सही है वो आपको यहाँ पर नज़र आ जाता है, ठीक है। कंपैरिजन भी नीचे आपको मिल जाएगा कि भाई ये वाला जो है सेकंड नंबर पर आ रहा है, इसका रिटर्न इतना बढ़िया है, इससे अच्छा एक्सिस ब्लू चिप है जिसमें आप जा सकते हो, निपॉन इंडिया इंडेक्स भी है इसके रेंज में, ठीक है। इसके नीचे जाओगे तो यहाँ पर इसके एसेट लोके एलोकेशन आपको दिख जाएगा। ये देखिए टोटल होल्डिंग्स आपको नजर आती है। यह चीज़ सबसे ज़्यादा मैं बोलता हूँ, जब मैंने Groww के लिए वीडियो बनाया तब भी कहा था कि ज़रूर चेक करें कि किस किस कंपनी में या आपके फंड ने पैसा लगाया। जैसे इन्फोसिस में लगा हुआ है 9.8% शेयर, आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड है 8.33% है। तो ज़्यादातर इंडियन कंपनी यहाँ पर है जिन पर इन्होंने पैसा लगाया हुआ है और जो अच्छी खासी रिटर्न देने वाली कंपनी है उन पर इन्होंने पैसा लगाया। टोटल, टोटल कंपनियाँ कितनी हैं वो चेक कर लेते हैं। टोटल तो काफ़ी सारी यहाँ पर कुछ नंबर्स हैं जिन्होंने डिनोट नहीं किया है, सीलेस कर लेते हैं। ऐसे ही नीचे और देखेंगे तो आपको यहाँ पर कनारा रोबेको म्यूचुअल फंड में scheme twenty total N A U M कितना है वो आपको नजर आ जाता है। तो खरीदने के लिए क्या करोगे आप, इन्वेस्ट नाउ का बटन दबाओगे। जैसे ही इन्वेस्ट नाउ का बटन दबा दोगे यहाँ पर आपको बोल देगा कि आपको मंथली SIP लेनी है, लमसम अमाउंट लेना है। तो लमसम अमाउंट लोगे तो यहाँ पर देखिए मिनिमम आपको दिख जाता है कि पाँच हज़ार रुपये आपको यहाँ पर जमा करने होंगे। लेकिन अगर आप मंथली SIP करते हो, इस पर टैप करोगे, मंथली SIP कर देते हो तो देखो मिनिमम हज़ार रुपये आपको करने होंगे। ये बोलता है हज़ार रुपये यहाँ पर आप लिख दीजिए। उसके बाद सिलेक्ट मंथली इंस्टॉलमेंट डेट, आपको इंस्टॉलमेंट डेट बतानी पड़ेगी कि भाई कितनी रहेगी, तो ये वाला एरो जो है उसको दबाइए, चूज़ कीजिए आपके हिसाब से। देखो इन्होंने पांच ही ऑप्शन दिए, एक, पाँच, पंद्रह, बीस या पच्चीस, तो चलो पंद्रह हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब कितने समय तक आपको SIP चलानी है, काफ़ी सारे लोगों को क्वेश्चन रहता है कि भाई दस साल ही मैक्सिमम दिखा रहा है, उसके बाद क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अनटिल आई स्टॉप का मतलब होता है जब तक आप पैसे भरना चाहते हैं तब तक भरिए, दस साल, पंद्रह साल, पच्चीस साल भी चलाइए, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कम समय के लिए तो नंबर ऑफ ईयर्स सेलेक्ट करके यहाँ पर पंद्रह साल डाल सकते हैं, ठीक है। अगर आप नंबर ऑफ मंथ सेलेक्ट करना चाहते हैं कि आपको लगता है कि यार मैं सिर्फ डेढ़ दो साल ही चला पाऊंगा, तो यहाँ पर नंबर ऑफ मंथ्स भी डाल सकते हैं, ठीक है, वो आपके ऊपर है। अभी इसको अंटिल आप आई स्टॉप कर देते हैं और फिर आपको सिंपल ये रजिस्टर SIP करनी है। रजिस्टर SIP करने के बाद दोस्तों ये एक फॉर्म होता है जिसको आपको प्रिंट करा के उसके बाद ये देखिए यहाँ पर डाउनलोड का बटन है, ET Money में डाउनलोड करके प्रिंट करा के देना होता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ये फॉर्म भरने के बाद आप इनको एक परमिशन दे रहे हैं कि आपके अकाउंट से ये हर महीने पंद्रह तारीख को एक हज़ार रुपये काट करके इस इन्वेस्टमेंट फंड में डाल दें। SIP करने के समय आपको ऑटो पे करना होता है, ठीक है, ET Money के अंदर। लेकिन आप अगर इसको नहीं चाहते हैं तो आप क्या करिए, लमसम कीजिए, पाँच हज़ार रुपये भरिए, या फिर वो अकाउंट वो वाला SIP ढूंढिए जिसमें कि हज़ार रुपये में लमसम अमाउंट हो जाता हो, और कंटिन्यू टू पेमेंट करिए। कंटिन्यू टू पेमेंट करने के बाद आप देखिए यहाँ पर सीधे आपको बैंक के ऊपर ले जाया जाता है, आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर दिखाई देता है। यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आपको यूपीआई पेमेंट करनी है, बैंक अकाउंट नज़र आ रहा है किस बैंक से जा रहा है। अगर दूसरा कोई बैंक ऐड करना तो यहाँ से ऐड भी कर सकते हो। और बस आपको सिंपली जैसे यूपीआई करते हैं, यहाँ से जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे एक, एक रिक्वेस्ट आपके यूपीआई पर चली जाएगी, वहाँ से पेमेंट कर देना है और ये जो आपकी SIP है वो आपके यहाँ पर जुड़ जाएगी, आपका म्यूचुअल फंड जो है जुड़ जाएगा। तो ये है दोस्तों तरीका ET Money application पर म्यूचुअल फंड खरीदने का। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और थैंक्स।